के पहले दिन पेटीएम के शेयर में 27% की गिरावट क्यों हुई, यह हम समझने वाले हैं। बहुत तगड़ा मसला है ये। हाल ही में साथियों हुआ क्या कि पेटीएम, जो कि 197 कम्युनिकेशंस नाम से एक कंपनी है, पेटीएम शेखर शर्मा की कंपनी, अगर आप जानते हो, जब जानते ही होंगे, आप में से बहुत सारे लोगों ने पेटीएम से पेमेंट्स भी किए होंगे। तो साथियों ऐसी स्थिति में क्या हुआ कि पेटीएम के शेयर एक ही दिन के अंदर डेब्यू जिस दिन कर रहे थे उसी दिन 27% गिर गए। 27% शेयर पेटीएम के गिरे और गिरने से लगभग पेटीएम के जो कुल राशि है उसमें एक चौथाई की कमी आ गई। पेटीएम को बहुत बड़ा सेटबैक लगा। क्या था ये पूरा मसला, आइए मैं अब आपको बताता हूं। साथियों हाल ही में यानी कि लास्ट वीक पेटीएम के द्वारा आईपीओ लाया गया था। अब ये आईपीओ क्या होता है थोड़ा सा मैं इसके बारे में आपको बता देता हूं। देखिए क्या होता है, जैसे मान लीजिए कि आपने एक कंपनी बनाई, एक कंपनी बनाई एक्स वाई जेड, कोई भी एक कंपनी बनाई, लेकिन आपको लगता है कि आपकी कंपनी को अब धीरे-धीरे जनता से पैसे लेकर के बड़ा बनने की जरूरत है। थोड़ा और आसान करके समझाता हूं। मान लीजिए कि मेरी खुद की कंपनी का नाम है अवस्थी कंसल्टेंसी प्राइवेट लिमिटेड। अब मेरी कंपनी को लगता है कि मैंने मेरे हिसाब से जितना बिजनेस करना था, चाहे किताब निकाल के करना था, चाहे कोचिंग चला के करना था, चाहे खुद काम करके करना था, पैसा ठीक ठाक कमा लिया। लेकिन मुझे लगता है कि नहीं, अब और बड़ा बनने की जरूरत है। बड़ा बनने के लिए तरीके क्या हैं? एक तरीका तो यह है कि मैं किसी को बुलाऊं और कहूं कि भाई आप इतना पैसा इसमें लगाइए, इन्वेस्टमेंट करिए, कंपनी को बड़ा कर देते हैं। एक तरीका तो यह है। दूसरा तरीका यह भी हो सकता है कि मैं कंपनी के नाम पर लोगों को कहूं कि आप लोग मालिक बन जाएं। लोगों को मालिक कैसे बना सकता हूं मैं? मैंने क्या किया, मेरी कंपनी का आधा हिस्सा लोगों से कहकर के यह कहा कि आप लोग मुझे पैसे दो, अपन मिलकर के इस कंपनी को बड़ा करने का काम करते हैं, जो भी मुनाफा आएगा उसे हम आपस में बांट लेंगे। मान लो कि मैंने मेरी कंपनी के 50% शेयर लोगों में शेयर कर दिए, तो ऐसी स्थिति में जो भी धन कमाया गया, जो कमाई आई, वो कमाई को मैंने सब लोगों के बीच में साझा कर दिया। तो इसलिए आप भी मालिक बन गए और मैं भी मालिक बना रहा। लगभग इस प्रकार की जो प्रक्रिया होती है इसे अंजाम दिया जाता है शेयर मार्केट के द्वारा। शेयर मार्केट के द्वारा ही जनता को मालिक बनाया जाता है, जिसे इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग कहते हैं। अब आ गई बात समझ में। अब आप सवाल पूछेंगे, सर आपको कितने पैसे की जरूरत है, ये हमें कैसे पता चलेगा? अभी मैं बताता हूं। मान लीजिए कि आपने पेटीएम का उदाहरण लिया। अब पेटीएम ने आईपीओ, इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग लाने का प्रस्ताव रखा। इसका मतलब यह हुआ कि पेटीएम चाहती है कि मैं आप लोगों को मालिक तो बनाऊं, लेकिन मालिक बनाने के नाम पर जो पैसा मुझे आपसे चाहिए वो एक शेयर पर 2000 रुपया मिनिमम चाहिए। एक शेयर पर अगर मुझे 2000 रुपए मिनिमम चाहिए तो ऐसी स्थिति में उस 2000 को बड़ा कैसे किया जाए? 2000 को बड़ा करने का मतलब क्या हुआ? इसका मतलब यह हुआ कि मैं आपसे मिनिमम दो दो हजार रुपए उगाऊं और 1 लाख लोगों से 2000 रुपए उगा लूं तो मेरे पास बहुत सारे पैसे आ जाएंगे।
इस प्राइस को जो मैं मांगता हूं आप लोगों से, इसे लिस्टिंग प्राइस कहा जाता है। कौन सा प्राइस कहा जाता है? लिस्टिंग। लिस्टिंग का मतलब क्या हुआ? मतलब यह हुआ कि मैंने आपसे स्टार्टिंग में यह कह दिया कि मुझे आपसे दो दो हजार रुपए चाहिए। अब आप लोगों ने क्या, अभी लिस्ट नहीं हुआ है, असल में क्या है, ये ऑफर प्राइस है, ऑफर प्राइस है, इससे पहले लिस्टिंग प्राइस आएगा, रुकिए, ऑफर प्राइस है। ऑफर प्राइस का मतलब क्या हुआ कि मैं आपसे दो दो हजार रुपए चाहता हूं। अब दो दो हजार रुपए की चाहत को मैंने थोड़ा बड़ा किया और आपसे कहा कि एक काम करते हैं कि मैं मंडे के दिन अपना शेयर मार्केट ओपन कर रहा हूं, यानी बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज में पेटीएम ने कहा कि मैं मंडे के दिन लोगों के सामने उपलब्ध होता हूं, जिसको मेरे शेयर खरीदने हो, जिसको पेटीएम में मालिक बनना हो, वो आ जाए। मंडे के दिन क्या होता है, मान लीजिए कि बहुत सारे लोग आए और बहुत सारे लोग जब आए तो उन्होंने आकर के पेटीएम के वो जो शेयर थे, मान लीजिए कि पेटीएम ने केवल हजार शेयर निकाले थे, एक बार के लिए हम ये समझते हैं पेटीएम ने केवल हजार शेयर निकाले, लेकिन उन शेयर को खरीदने के लिए लगभग दो हजार लोग आ गए। पेटीएम ने शेयर कितने निकाले? हजार। खरीदने के लिए लोग कितने आ गए? दो हजार, कि हम खरीदना चाहते हैं। तो शेयर तो रह गए कम और लोग आ गए ज्यादा। इस वजह से क्या हुआ, इसकी वजह से मांग बढ़ गई, सप्लाई घट गई। इस वजह से मान लीजिए कि हजार शेयर हजार रुपए के हिसाब से थे या दो हजार रुपए के हिसाब से थे, लोग ज्यादा आएंगे तो इसकी वैल्यू बढ़ने लगेगी, और जब वैल्यू बढ़ने लगेगी तो वैल्यू बढ़कर के मान लीजिए ये बाईस सौ रुपए प्रति शेयर के हिसाब से बिक गया। यानी कि जब शेयर ओपन हुआ तो ओपन वाले दिन ही बाईस सौ के हिसाब से चला गया, एक बार के लिए ऐसे मानिए। फिर क्या करती है पेटीएम ने अपने इस बाईस सौ रुपए को मार्केट में लिस्ट करा दिया कि अब किसी को अगर शेयर परचेज करना है बाईस सौ में कर ले। लेकिन साथियों अगले दिन क्या होता है, ये बाईस सौ के दिन जब लोग खरीदने आते हैं तो भाई साहब पता चलता है कि लोग बाईस सौ में इस शेयर को खरीद ही नहीं रहे। लोगों ने इसको खरीदना तो छोड़ दो, बाकी जो थे ना उन्होंने बेचना और शुरू कर दिया। मान लीजिए जिन्होंने बाईस सौ में खरीदा था वो बाईस सौ में खरीदने की बात तो छोड़ दो, अब वो लोग उसे बेचना और शुरू कर दिए। ये शेयर बिकते बिकते पंद्रह सौ रुपए प्रति शेयर के हिसाब पर आ गया या सोलह सौ रुपए प्रति शेयर के आधार पर आ गया। अब आप पूछेंगे पेटीएम के साथ ऐसा हुआ क्यों? इसलिए हुआ क्योंकि लोगों के पास में यह न्यूज निकल के आ गई कि पेटीएम के पास में अभी कमाने के लिए कोई ऑप्शन ही नहीं है। अब आप पूछेंगे इसका क्या मतलब है, बताता हूं। जैसे मान लो कि मैं आपसे यह कह दूं कि आप मुझे पैसा दो, मैं कंपनी बड़ी कर लेता हूं, आपके पैसे से मेरी कंपनी डबल ट्रिपल हो जाएगी, अपन खूब कमाएंगे और मैं लाभ शेयर करूंगा। लेकिन आपको मेरे बारे में कहीं से पता चल जाए कि सर इनके पास तो कमाने के लिए कोई रास्ता ही नहीं है, कमा कहां से लेंगे, जिस तरह का ये बिजनेस कर रहे हैं उसमें तो कमाई है नहीं, तो ये हमको क्या दे देंगे। तो असल में इसके लिस्टिंग होने के बाद में मार्केट में ये न्यूज ट्रेंड कर गई कि पेटीएम जो है वो कमा के पैसे दे ही नहीं पाएगी। जब पेटीएम पैसे दे ही नहीं पाएगी तो लोगों ने उस ओवर सब्सक्राइब्ड को अंडर सब्सक्राइब कर दिया, यानी कि वो शेयरों की बिकवाली शुरू हो गई। हालत ये हुई कि जो पेटीएम सोच के शुरू हुई थी उस शुरुआत के चक्कर में 27% वैल्यू नीचे आ गई, एक बटे चार हिस्सा पेटीएम का डे वन में नीचे आ गया। पेटीएम का एक बटे चार हिस्सा डे वन के अंदर नीचे आ गया और इससे पेटीएम को जबरदस्त नुकसान हुआ। कहने का मतलब है जो मैं 2200 रकम बोल रहा था, असल में वो 2150 रुपए का इशू प्राइस था, जो कि 1564 पे जाकर के बंद हुआ। यह हालत हुआ पेटीएम का, जिसकी वजह से मतलब बहुत बुरा हाल हो गया पेटीएम के साथ में। 27% स्थिति जो है इसकी नीचे गिर गई। ये अपने आप में एक बहुत बड़ा सेटबैक था मार्केट के अंदर। अभी तक क्या हो रहा था, जितने भी दिन आईपीओ आने वाले होते थे लोग खरीदने के लिए पहुंच जाते थे, लोग खरीदने के लिए पहुंच जाते थे, जिसकी वजह से जो पेटीएम, जो कोई सा भी शेयर बिके वो शेयर ओवर सब्सक्राइब्ड हो जाता था और बड़ी रकम निकाल करके लोग आगे निकल जाते थे। ये जो स्थिति हुई है इसने अपने आप में बहुत बड़ा नुकसान पहुंचाया है। अच्छा, इसके बाद में अब मैं आपको ये और बता देता हूं कि जो पेटीएम नाम से कंपनी है, उस पेटीएम नाम की कंपनी के अंदर उसके जो सीईओ हैं जिसका नाम है विजय शेखर शर्मा, उनके पास में कुल पेटीएम का 15% हिस्सा है, 14.97% हिस्सा है। इसमें इनसे भी ज्यादा हिस्सा पेटीएम के अंदर जो सबसे बड़ा हिस्सा है वो चाइना का है। पेटीएम के अंदर 30.33% हिस्सा जो है वो आंट ग्रुप का है। ये आंट ग्रुप कौन सी है अगर आप जानते हो तो ये आंट ग्रुप अलीबाबा, अगर आपको याद हो तो जो अलीबाबा नाम से कंपनी है जैक मा वाली, उस जैक मा वाली कंपनी में से जो आंट ग्रुप है उसका पैसा पेटीएम में लगा हुआ है, यानी पेटीएम का एक तिहाई हिस्सा तो आंट ग्रुप का है। इसके अलावा जापान की एक बैंक है जिसका नाम है सॉफ्ट बैंक, 20% हिस्सा उसका है। इसके अलावा एलिवेशन कैपिटल नाम से एक कंपनी है उसका है, और 11% इधर उधर छोटे मोटे निवेशकों का है। ये देखिए, और अलीबाबा का अलग से यानी चाइना का लगभग इसमें 38% हिस्सा है इस पूरे पेटीएम के अंदर। शेखर शर्मा के पास केवल 15% हिस्सा है, ये आपको पता होना चाहिए। तो उम्मीद है आप लोगों को ये बात समझ में आ गई होगी क्या हुआ कैसे हुआ, ये मैंने समझाने का छोटा मोटा सा प्रयास किया है। लेकिन इससे पहले जो जोमेटो वगैरह के साथ हुआ था उनको बहुत ज्यादा लाभ हुआ था, पेटीएम सोच रहा था उसे भी लाभ होगा, पेटीएम को लॉस हो गया। चाहे आज की जानकारियों में स्पेशल क्लासेस की सूचना, स्पेशल क्लासेस में आज एशिया मैप का आखिरी दिन है। एशिया के इस मैप को आप मेरे साथ में सुबह ग्यारह बज के पंद्रह मिनट पर Unacademy लर्निंग ऐप पर देखने वाले हैं, जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट है। फीस के नाम पर केवल अंकित टेन रेफरल कोड आपको इसमें लगाना है। इसके अलावा मेरे द्वारा एसएससी के अंदर इंडियन ज्योग्राफी पढ़ाई जा रही है। इसके बाद में इंडियन पॉलिटी का बैच लाया जाएगा। यदि आप में से कोई भी विद्यार्थी इस बैच को पढ़ना चाहता हो, use my referral code Ankit ten. अब आपको इस बैच को ज्वाइन कराने के लिए भी हम एक जबरदस्त ऑफर ले आए हैं।
जबरदस्त ऑफर यह है साथियों कि बैंक एग्जाम हो, एसएससी एग्जाम हो, कोई और रेगुलेटरी बोर्ड का एग्जाम हो, उन सब की फीस में 15% डिस्काउंट दिया जा रहा है। आप में से कोई भी विद्यार्थी इस पीरियड में यानी कि इस सीमित समय के अंदर फीस में इस प्राइस ड्रॉप का लाभ ले सकता है। विशेष रूप से जो एक साल का सब्सक्रिप्शन हमारा 6500 रुपीस का हुआ करता था, उसकी प्राइस को ड्रॉप करके 4973 रुपीस कर दिया है, यानी कि एक प्रकार से 1500 रुपए का प्राइस ड्रॉप इसमें हुआ है। आप में से कोई भी विद्यार्थी इसके अंदर एनरोल कर सकता है। अंकित 10 रेफरल कोड यूज करके उसे से एसएससी कैटेगरी के अंदर ये जो क्लासेस हैं मात्र 5000 रुपए में साल भर के लिए कंप्लीट स्टैटिक जीके, स्टैटिक जीके के साथ में मैथ्स की क्लास, रीजनिंग की क्लास, आपकी इंग्लिश की क्लास, अभी आने वाली भविष्य की सारी क्लासेस जो प्रीवियस रिकॉर्डेड क्लासेस हैं, पैरेलली जितने एडुकेटर्स पढ़ा रहे हैं उन सबकी क्लासेस आपको यह उपलब्ध हो जाती हैं। लिमिटेड पीरियड ऑफर है, कम समय के लिए यह ऑफर उपलब्ध है, आप इसे एक्सेस कर सकते हैं। इसमें आपको मेरी जो इंडियन ज्योग्राफी चल रही है वो डे वन से आपको इसका लेक्चर प्राप्त हो जाएगा, आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है।